नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। आज क्रिसमस है, पूरा देश धूमधाम से क्रिसमस मना रहा है। फिल्मी सितारे भी पीछे नहीं हैं, सभी का अंदाज अलग-अलग है और सभी ने लोगों को विश किया है। वहीं दूसरी तरफ मुंबई महानगर पालिका द्वारा जारी नई गाइडलाइन के अनुसार अब क्रिसमस और नए साल पर किसी भी तरह की पार्टी या सेलिब्रेशन का आयोजन नहीं हो पाएगा। इस बीच मुंबई स्थित दादर स्टेशन का पुनर्विकास होने जा रहा है। परियोजना की सबसे खास बात यह है कि दादर स्टेशन की छत को वैज्ञानिक तरीके से नया रूप देना है। उधर मध्य रेलवे छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से दादर के बीच क्रिकेट मैदानों जैसी दूधिया रोशनी वाली लाइट्स लगाने जा रही है। तो राज्य सड़क विकास महामंडल पुणे मुंबई एक्सप्रेसवे पर मुंबई की दिशा में जाने वाले एक्सप्रेसवे पर 28 दिसंबर को दोपहर 12 से 2 बजे के दौरान ब्लॉक लेने जा रहा है। इससे आवागमन में थोड़ी परेशानी हो सकती है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
बॉलीवुड के सितारे हर त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। आज क्रिसमस है और सितारों ने अपने अंदाज में इसे सेलिब्रेट किया है। महानायक अमिताभ बच्चन ने सोशल मीडिया पर अपनी फोटो पोस्ट कर फैंस को शुभकामनाएं दी है। इंस्टाग्राम पर पोस्ट फोटो में बिग बी सेंटा बने नजर आ रहे हैं। साथ ही उन्होंने कैप्शन में लिखा, पीस, हार्मोनी, सेफ्टी और लव। अभिनेत्री कंगना रनौत ने भी अपने परिवार के साथ इंस्टाग्राम पर स्टोरी में फोटो शेयर करते हुए विश किया है। इस तस्वीर में बहन रंगोली, भाई, भाभी और उनका बेटा भी साथ है। सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहने वाली शिल्पा शेट्टी ने भी फैंस को क्रिसमस की बधाई दी है। सोशल मीडिया पर शिल्पा ने अपनी तस्वीर शेयर करते हुए लोगों को खुश रहने के लिए विश किया है। क्रिसमस ट्री के सामने बैठी शिल्पा के पास कुछ गिफ्ट्स भी नजर आ रहे हैं। इस मौके पर एक्ट्रेस के साथ पति राज कुंद्रा और बच्चे नजर नहीं आ रहे हैं। आलिया भट्ट ने रणबीर कपूर की फैमिली के साथ क्रिसमस डे स्पेशल सेलिब्रेट किया। नीतू कपूर ने आलिया के साथ सेल्फी भी शेयर की है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो आलिया और रणबीर जल्द ही शादी के बंधन में बंधने वाले हैं। विकी कौशल ने हाल ही में शादी से ब्रेक के बाद काम पर वापसी की थी, लेकिन अब क्रिसमस के मौके पर वह छुट्टी लेकर पत्नी कैटरीना कैफ के पास वापस आ गए हैं। हर साल कैटरीना अपने परिवार और क्लोज फ्रेंड्स के साथ ही क्रिसमस सेलिब्रेट करती थी, लेकिन इस साल वह अपने पति विक्की कौशल के साथ इस फेस्टिवल को मना रही है।
मुंबई और महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को देखते हुए मुंबई महानगर पालिका के कमिश्नर इकबाल सिंह चहल ने नई गाइडलाइन जारी की है। इस गाइडलाइन के अनुसार अब क्रिसमस और नए साल पर किसी भी तरह की पार्टी या सेलिब्रेशन का आयोजन नहीं हो पाएगा। ये नियम इंडोर और आउटडोर दोनों तरह के सेलिब्रेशन या पार्टी के लिए लागू होगा। गाइडलाइन में ये भी लिखा है कि किसी भी तरह का फंक्शन और पब्लिक गैदरिंग मुंबई शहर में नहीं होने दी जाएगी। ऐसा करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। महानगर पालिका का ये नियम बीती मध्यरात्रि से ही लागू हो गया है। बता दें कि महाराष्ट्र में रात 9 बजे से सुबह 6 बजे तक के लिए नाइट कर्फ्यू लगाया गया है। साथ ही पूरे प्रदेश में पाँच से अधिक लोगों के एक स्थान पर एकत्र होने पर भी रोक लगा दी गई है। कोविड नियमों का उल्लंघन करने वालों पर पाँच सौ रुपये जुर्माना लगाने का प्रावधान किया गया है। किसी भी कार्यक्रम में कोविड नियमों के उल्लंघन का मामला सामने आने के बाद आयोजक पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाने का निर्णय लिया गया है। महाराष्ट्र विधानसभा में संसदीय कार्य मंत्री अनिल परब ने बताया कि महाराष्ट्र और मुंबई में कोरोना के साथ ही ओमिक्रॉन वेरिएंट के केस भी बढ़ रहे हैं। शुक्रवार को राज्य में कोरोना के 1410 नए मरीज मिले हैं, जिनमें से छह सौ तिरासी मरीज मुंबई के हैं। जल्द ही मुंबई स्थित दादर स्टेशन का कायापलट होने जा रहा है। इस स्टेशन का पुनर्विकास कुछ इस तरह से किया जा रहा है कि लोग चकित रह जाएंगे। इस परियोजना की सबसे खास बात यह है कि दादर स्टेशन की छत को वैज्ञानिक तरीके से नया रूप देना है। मिली जानकारी के अनुसार दादर स्टेशन की छत टाइटेनियम डाइऑक्साइड से बनाई जाएगी, जिसकी प्रदूषण सोखने की सामर्थ्य 600 पेड़ों के बराबर होगी। जानकारों का कहना है कि इस केमिकल की वजह से प्रदूषण में शामिल गैसों में कुछ ऐसी रासायनिक प्रक्रिया होती है कि उनके दुष्प्रभाव न के बराबर रह जाते हैं। ऐसा प्रयोग भारतीय रेलवे में पहली बार हो रहा है। इस पुनर्विकास का ब्लूप्रिंट तैयार हो चुका है, जिससे दादर स्टेशन को पूरी तरह से नया लुक दिया जाएगा। इतना ही नहीं, स्टेशन परिसर में अच्छी रोशनी, वेंटिलेशन और हवा की शुद्धता पर भी खास ध्यान दिया जाएगा। सूत्रों के अनुसार करीब 7,242 वर्ग मीटर क्षेत्रफल में टाइटेनियम डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाएगा। स्टेशन की छत पर सोलर पैनल भी होंगे। ये नई छत दादर स्टेशन की नई बिल्डिंग में लगेगी। इस बिल्डिंग में अतिरिक्त एफओबी होंगे जो पश्चिम और मध्य रेलवे को जोड़ेंगे। इस बिल्डिंग में स्टेशन से बाहर जाने के लिए स्काई वॉक और ब्रिज जोड़े जाएंगे। इस बिल्डिंग में एलिवेटेड पार्किंग होगी, जिससे रेलवे को अतिरिक्त कमाई होगी। बिल्डिंग 2000 वर्ग मीटर के क्षेत्र में बनेगी और इसमें मल्टी लेवल पार्किंग होगी। इस बिल्डिंग में मेल एक्सप्रेस ट्रेन और लोकल ट्रेनों को अलग करने की व्यवस्था भी होगी। मध्य रेलवे छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से दादर के बीच क्रिकेट मैदानों जैसी दूधिया रोशनी वाली लाइट्स लगाने जा रही है। दूधिया रोशनी वाली लाइट के ये खंभे चरणबद्ध तरीके से लगाए जाएंगे। पहले चरण में भायखला से परेल के बीच लगाए जाएंगे। इसके बाद सीएसएमटी तक काम होगा।
मध्य रेलवे के अनुसार हेलोजन लाइट्स लगाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है। दादर से सीएसएमटी के बीच टावर लगाए जाएंगे। इससे हमारे गैंगमैन और ट्रैकमैन को फायदा होगा, जो रात में मरम्मत का काम करते हैं। आमतौर पर मरम्मत के बड़े काम करने के लिए रविवार को मेगा ब्लॉक लिए जाते हैं, लेकिन इन ब्लॉक के अलावा भी छोटे-मोटे काम होते रहते हैं। इन्हें रात के वक्त अंजाम दिया जाता है, जब ट्रेनों का ऑपरेशन कुछ घंटों के लिए बंद रहता है। इस दौरान ट्रैक साफ करना, ओएचई की मरम्मत करना, सिग्नलिंग केबल को ठीक करना जैसे काम किए जाते हैं। फिलहाल ये काम पोर्टेबल लाइट्स की सहायता से होते हैं, लेकिन इससे पर्याप्त रोशनी नहीं मिलती है। मरम्मत के दौरान पटरियों के कुछ संवेदनशील पार्ट को सावधानी से संभालना पड़ता है। मसलन टंग रेल नाम का एक हिस्सा होता है, जिसमें एक मिलीमीटर का भी फर्क रह गया तो ट्रेन गुजरते वक्त हादसा हो सकता है। इसलिए अच्छी रोशनी की जरूरत होती है। इन लाइट्स को लगाने का पहला मकसद है सुरक्षा और दूसरा मकसद है क्रॉस ओवर का रखरखाव। इस कदम से उपरोक्त व्यवधानों से राहत मिलेगी। राज्य सड़क विकास महामंडल ने कहा है कि पुणे मुंबई एक्सप्रेसवे पर मुंबई की दिशा में जाने वाले एक्सप्रेसवे पर 28 दिसंबर को दोपहर 12 से 2 बजे के दौरान ब्लॉक लिया जाएगा। इसके लिए ओवरहेड गैंट्री स्ट्रक्चर पर मैसेज बोर्ड लगाए जाएंगे। फ्लेक्स लगाने के काम के लिए दो मार्ग बंद करके एक ही मार्ग पर वाहन जाने दिए जाएंगे। इस नियोजित समय में सभी भारी व माल ढोने वाले वाहनों को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। हल्के फोर व्हीलर व अन्य प्रवासी वाहन को एक मार्ग से धीमी गति से जाने दिया जाएगा। हालांकि कोशिश होगी कि इस दौरान यातायात में विशेष व्यवधान न आने पाए। बता दें कि मुंबई और पुणे के बीच यात्रा करने में पहले लगभग पाँच घंटे लगते थे। 2002 में मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे को जनता के लिए खोला गया था। आधिकारिक तौर पर यशवंतराव चव्हाण मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे नाम दिया गया है। इस छह लेन एक्सप्रेसवे ने राष्ट्रीय राजमार्ग चार को मुंबई और पुणे के बीच पसंदीदा सड़क के रूप में बदल दिया है। चौरानवे किलोमीटर का मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे, जो वर्तमान में प्रतिदिन लगभग साठ हजार वाहनों को संभालता है, भारत के सबसे व्यस्त धमनी गलियारों में से एक है, जो भारत की वित्तीय राजधानी को पुणे महाराष्ट्र के ऑटोमोबाइल निर्माण और शिक्षा केंद्र से जोड़ता है।
कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को लेकर दुनिया परेशान है। वैज्ञानिक इसके हर पहलू का अध्ययन कर रहे हैं। इस बीच केरल में कोविड 19 संक्रमण को लेकर बनी विशेषज्ञों की एक कमेटी ने यह कहकर चिंता में डाल दिया है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते संक्रमण को रोका नहीं जा सकता। वहीं दिल्ली हाई कोर्ट ने तल्ख टिप्पणी में कहा है कि दिल्ली में मच्छरों का प्रजनन रोकने के लिए सिर्फ कागजों पर ही काम हो रहा है, लेकिन फाइल में लिखने से मच्छर प्रजनन बंद नहीं होगा। इसी बीच पंजाब की सियासत में नया धमाका होने जा रहा है। आंदोलन कर लौटे किसान संगठनों ने पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर ली है। उधर उत्तर प्रदेश के कन्नौज में इत्र एवं कंपाउंड कारोबारी पीयूष जैन का घर तिलस्मी खजाना साबित हुआ है। जैन के आनंदपुर स्थित घर की दीवारों को तोड़ा गया तो अंदर से नोटों का बंडल गिरने लगे। इसके अलावा भारत के पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत अटल बिहारी वाजपेयी की आज सतानबेवीं जयंती है। इस मौके पर राजधानी दिल्ली स्थित सदैव अटल में प्रार्थना सभा आयोजित की गई। उनके पैतृक गांव में आज कई योजनाओं की शुरुआत होगी। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
केरल में कोविड 19 संक्रमण को लेकर बनी विशेषज्ञों की एक टीम ने चिंता में डाल दिया है। इस कमेटी में शामिल एक चिकित्सक का कहना है कि कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट के बढ़ते संक्रमण को रोका नहीं जा सकता है। नए वेरिएंट के केस हर दो दिन में डबल हो रहे हैं। भारत में इस संक्रमण के विस्फोट को रोकने के लिए हमारे पास एक महीने से ज्यादा का वक्त नहीं है। हमें इसे रोकना होगा। अगर हम अपने सिस्टम का इस्तेमाल समय पर करते हैं तो भी भारत जैसे देश में ओमिक्रॉन के संक्रमण के बढ़ने की आशंका काफी प्रबल है। उन्होंने यह भी कहा है कि देश में ज्यादातर केस प्रवासियों से संबंधित है। बता दें कि केरल में अब तक ओमिक्रॉन के 35 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। भारत में ओमिक्रॉन वेरिएंट ने केंद्र तथा विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों को चिंता में डाल दिया है। अब तक देश के 15 से ज्यादा राज्यों में इस वेरिएंट के केस मिले हैं। कई राज्यों में ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को देखते हुए पाबंदियों की वापसी भी होने लगी है। एहतियात के तौर पर नाइट कर्फ्यू जैसे कदम उठाए जा रहे हैं। लोगों से सावधान रहने की अपील की जा रही है। केंद्र सरकार ने देश में लोगों को बूस्टर डोज दिए जाने को लेकर मंथन भी शुरू कर दिया है। सूत्रों के अनुसार शुरुआती तौर पर करीब 3000 लोगों को बूस्टर डोज देकर यह रिसर्च किया जाएगा कि देश में लोगों को अतिरिक्त वैक्सीन की जरूरत है या नहीं। दिल्ली हाईकोर्ट ने राजधानी नई दिल्ली में मच्छरों के प्रकोप को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर की और कहा कि दिल्ली में मच्छरों का प्रजनन रोकने के लिए सिर्फ कागजों पर ही काम हो रहा है। हर साल मच्छरों का प्रजनन रोकने के लिए सिर्फ पेपर वर्क किया जा रहा है। अदालत ने स्थानीय निकायों को आदेश दिया है कि वो एक स्पेशल टास्क फोर्स का गठन करे ताकि इस समस्या पर काबू पाया जा सके। इसे म्यूनिसिपल कमीशन लीड करे। जस्टिस विपिन सांघी और जस्टिस जसमीत सिंह की खंडपीठ ने इस बात पर गौर किया कि दिल्ली के लोगों को लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और प्रशासन इस संबंध में कई कदम उठाने और इसका प्रबंधन करने में नाकाम है। खंडपीठ ने कहा कि पिछले 20 साल से हर साल हम एक ही चीज को झेल रहे हैं और कुछ भी होता नहीं दिख रहा है। आखिर कमिश्नर क्यों नैतिक जिम्मेदारी नहीं लेते हैं और अपना इस्तीफा देते हैं? पीठ ने कहा कि आप कागजों में आदेश जारी करते हैं कि कोई प्रजनन नहीं होना चाहिए, जैसे कि अगर आप अपनी फाइल में ऐसा कहेंगे तो मच्छर प्रजनन करना बंद कर देंगे। बता दें कि दिल्ली में मच्छरों से बढ़ रहे इन्फेक्शन पर अदालत ने मई के महीने में स्वतः संज्ञान लिया था। विधानसभा चुनाव से कुछ दिन पहले पंजाब की सियासत में नया धमाका हो सकता है। दिल्ली बॉर्डर पर कामयाब आंदोलन कर लौटे किसान संगठनों ने पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर ली है। पंजाब के 32 किसान संगठन आंदोलन में संयुक्त किसान मोर्चा का हिस्सा बने थे। इनमें से 25 संगठन चुनाव मैदान में उतरेंगे। सबसे अहम बात यह है कि चुनाव के लिए इस्तीफा अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी से गठबंधन होगा।
किसान संगठन 30 सीटों पर चुनाव लड़ सकते हैं। बलबीर राजेवाल आपसे ही चुनाव लड़ सकते हैं। वह आम आदमी पार्टी का सीएम चेहरा भी हो सकते हैं। हालांकि इसे लेकर संयुक्त किसान मोर्चा में अभी से ही मतभेद होने लगा है। पंजाब के किसान संगठनों की बड़ी चिंता हरियाणा के किसान नेता गुरनाम चढ़ूनी है, जिन्होंने पंजाब चुनाव लड़ने की खुली घोषणा कर दी है। चढ़ूनी ने कुछ दिन पहले ही चंडीगढ़ में संयुक्त संघर्ष पार्टी बनाने की घोषणा की। चढ़ूनी ने इसे मिशन पंजाब का नाम दिया है। अगर चढ़ूनी पंजाब की सियासत में सक्रिय हुए तो उन्हें किसान आंदोलन से राज्य में बने माहौल का फायदा मिल सकता है। इससे पंजाब के किसान संगठन चिंतित है, मगर यह साफ होता जा रहा है कि इस बार पंजाब चुनाव खास होगा, जिसमें रणनीतिक कौशल की परीक्षा होगी। उत्तर प्रदेश के कन्नौज में इत्र एवं कंपाउंड कारोबारी पीयूष जैन का घर तिलस्मी खजाना साबित हुआ। डीजीजीआई की टीम 40 घंटे पीयूष जैन के ठिकानों पर डटी रही। कल देर रात तक एक सौ नवासी करोड़ से अधिक की नकदी गिनी जा चुकी है। नोटों की गिनती में 30 से अधिक कर्मचारी, 13 मशीनें लगाई गई। गिनी जा चुकी रकम 80 बॉक्सों में भरकर स्टेट बैंक की मुख्य शाखा में भिजवाई गई। शुक्रवार को देर रात चाबियां न मिलने पर हथौड़ों से अलमारियां तोड़ी गई। यहां से 4 करोड़ रुपए और 1 करोड़ के जेवर भी टीम को मिले हैं। टीम ने स्थानीय पुलिस से डुप्लीकेट चाबी बनाने वाले पिता पुत्र को बुलवाया। पीयूष जैन की आनंदपुर स्थित घर की दीवारों से भी नोटों के बंडल मिले। जांच के दौरान अधिकारियों को घर की कुछ दीवारें अन्य दीवारों से अलग लगी। अधिकारियों ने दीवार को ठोका तो खोखली लगी। दीवारों को तोड़ा गया तो अंदर से नोटों के बंडल गिरने लगे। ये बंडल पॉलीथीन और कागज में पैक थे। ये बंडल 500 और 100 के नोटों के हैं। शहर में छापे के बाद अन्य कारोबारियों में हड़कंप मच गया। कई कारोबारियों ने कारखाने बंद कर माल को इधर-उधर छिपा दिया तो कई ने अपने प्रतिष्ठान बंद रखे। जानकारी के अनुसार इत्र और कंपाउंड कारोबारियों के यहाँ छापा मारने वाली 27 सदस्यीय टीम ने बड़े गोपनीय ढंग से कार्रवाई की। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत अटल बिहारी वाजपेयी की आज सत्तानवीं जयंती है। इस मौके पर राजधानी दिल्ली में सदैव अटल में प्रार्थना सभा आयोजित की गई। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत कई बड़े नेता मौजूद रहे। उन्होंने भारत रत्न वाजपेयी को श्रद्धांजलि दी। साल 2014 से ही पूर्व पीएम की जयंती को देश में सुशासन दिवस के तौर पर मनाया जाता है। मध्य प्रदेश में ग्वालियर में 1924 में जन्मे अटल बिहारी वाजपेयी एक प्रखर वक्ता और एक बड़े लेखक थे। उन्होंने कई प्रसिद्ध कविताओं की संरचना की। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और जनसंघ के सक्रिय सदस्य रहे वाजपेयी ने अपने राजनीतिक करियर में कई अहम पदों पर भी अपनी सेवाएं दी। 1980 में उन्होंने अपने करीबी लालकृष्ण आडवाणी के साथ भारतीय जनता पार्टी की सह-स्थापना की। उन्नीस सौ छियानवे में भाजपा से देश के पहले पीएम बने। अटल जी का पैतृक गांव बाह तहसील अंतर्गत बटेश्वर है।
उनकी जयंती पर आज सीएम लगभग 14 करोड़ रुपए की लागत से तीन योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। इनमें सांस्कृतिक भवन का निर्माण, पार्क और लाइब्रेरी है। इन तीनों योजनाओं को यमुना किनारे मूर्त रूप दिया जाएगा। बटेश्वर में साफ सफाई के साथ ही अन्य विकास कार्य शुरू कर दिए हैं। सीएम के लिए हेलीपैड भी बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री के आने का कार्यक्रम अचानक तय होने से स्थानीय प्रशासन में हड़कंप मचा हुआ है।
दुनिया भर में जारी उथल-पुथल के बीच आज की दो बड़ी खबरें कौतूहल और जिज्ञासा से जुड़ी हुई है। एक तरफ जहां चीन अपने कृत्रिम सूर्य के ताप में और इजाफा करने जा रहा है, जिससे वैज्ञानिक अचंभे में है, तो दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया में तस्मानिया के तट पर 22 साल में पहली बार हाथों से चलने वाली दुर्लभ मछली देख शोधकर्ता हैरान है। इसके अलावा भारत की चिंता बढ़ाने वाला चाल चीन ने चली है। टिकटॉक पर शेयर किए जा रहे वीडियो के मुताबिक एक चीनी पनडुब्बी 20 दिसंबर को इंडोनेशिया के पास मलक्का स्ट्रेट में घुसते हुए देखी गई थी। यह हथियारों से लैस है और पूर्वोत्तर के उग्रवादियों की मदद करने पहुंची है। इस बीच रूस में मॉस्को की एक अदालत ने गूगल और फेसबुक पर 10 करोड़ डॉलर का तगड़ा जुर्माना लगाया है। प्रतिबंधित सामग्री को हटाने में विफल रहने की वजह से ये जुर्माना लगाया गया है। उधर अब चीन ने भी स्वीकार कर लिया है कि अफगानिस्तान पर जब से तालिबान का कब्जा हुआ है, वहां आईएसआईएस के और अलकायदा जैसे संगठन मजबूत हो रहे हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
चीन अपनी कृत्रिम सूर्य परियोजना को लेकर काफी उत्सुक है और अब उसने अपनी इस परियोजना को आगे बढ़ाने के लिए परमाणु संलयन का इस्तेमाल किया है। माना जा रहा है कि यह कदम कृत्रिम सूर्य को और ज्यादा टिकाऊ और गर्म बनाए रखने में मदद करेगा। अब तक चीन अपने कृत्रिम सूर्य का टोकामक के निर्माण में पैसा पानी की तरह खर्च कर चुका है। टोकामक एक इंस्टॉलेशन है जो प्लाज्मा में हाइड्रोजन आइसोटोप को उबालने के लिए उच्च तापमान का इस्तेमाल करता है। यह एनर्जी को रिलीज करने में मदद करता है। इसके सफल इस्तेमाल से बहुत कम ईंधन का इस्तेमाल होगा और लगभग शून्य रेडियो एक्टिव कचरा पैदा होगा। इंस्टीट्यूट ऑफ प्लाज्मा फिजिक्स के अनुसार पाँच साल बाद चीन अपना फ्यूजन रिएक्टर बनाना शुरू कर देगा, जिसके निर्माण में और 10 साल लगेंगे। उसके बनने के बाद बिजली जनरेटर का निर्माण होगा, जिससे करीब 2040 तक बिजली पैदा किया जा सकेगा। इस आर्टिफिशियल सिस्टम में इस्तेमाल किया गया परमाणु संलयन पहली बार 2006 में संचालित किया गया था। इस सिस्टम में जून 2021 में 12 करोड़ डिग्री सेल्सियस पर पहुंचकर और सूर्य से 10 गुना ज्यादा गर्म होकर रिकॉर्ड बनाया गया था। चीन के आर्टिफिशियल सूर्य में लगे न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर ने शुरू होते ही विश्व रिकॉर्ड बना दिया था। इस रिएक्टर ने 100 सेकंड तक 12 करोड़ डिग्री सेल्सियस का तापमान पैदा किया था। ऑस्ट्रेलिया में तस्मानिया के तट पर 22 साल में पहली बार हाथों से चलने वाली दुर्लभ मछली मिली है। यह गुलाबी रंग की है और अंतिम बार इसे साल उन्नीस सौ निन्यानवे में तस्मानिया में देखा गया था।
इससे पहले यह केवल चार बार ही देखी गई थी। ऑस्ट्रेलिया के शोधकर्ताओं ने कहा कि उन्होंने गहरे समुद्र में कैमरे से इस दुर्लभ मछली को तस्मान फ्रैक्चर मरीन पार्क में देखा है। यह मछलियों की उन प्रजातियों से ताल्लुक रखती है जिनके मुंह चौड़े होते हैं। पहले माना जाता था कि यह मछलियां उथले पानी में पाई जाती है, लेकिन तस्मानिया में हालिया खोज के दौरान यह समुद्र में 120 मीटर नीचे मिली है। इस मछली में लंबे हाथ है जिससे यह समुद्र की तलहटी में चलती है। यह मछली आसानी से तैर भी सकती है। यूनिवर्सिटी ऑफ तस्मानिया के प्रोफेसर नेविले बैरेट और उनकी टीम ने एक कैमरा मरीन पार्क की तलहटी में डाला था ताकि कोरल, झींगा और मछलियों की अन्य प्रजाति का सर्वेक्षण किया जा सके। अक्टूबर महीने में इस कैमरे से लिए गए फुटेज का निरीक्षण किया गया। इस रिकॉर्डिंग में पाया गया कि यह मछली एक पहाड़ से निकली चट्टान में थी। वीडियो में यह कुछ देर तक दिखी और उसके बाद तैरकर चली गई। बता दें कि अमेरिका में वैज्ञानिकों की एक टीम ने डायनासोर के समय के एक समुद्री राक्षस की खोज की थी। इस जीव की लंबाई 55 फीट तक देखी गई है। रिसर्च से पता चलता है कि मछली के आकार के इन समुद्री सरीसृपों का आकार 24 करोड़ साल पहले काफी तेजी से बढ़ा। इस जीव के सिर का आकार 6.5 फीट पाया गया है। चीन के हथियारों से लैस पूर्वोत्तर के उग्रवादियों की मदद कर रहे म्यांमार में चीन की घातक हथियारों से लैस पनडुब्बी पहुंची है। टिकटॉक पर शेयर किए जा रहे एक वीडियो के मुताबिक यह पनडुब्बी 20 दिसंबर को इंडोनेशिया के पास मलाका स्ट्रेट में घुसते हुए देखी गई थी। इस पनडुब्बी पर चीन का लाल झंडा लगा हुआ था। बताया जा रहा है कि म्यांमार का युद्धपोत चीनी पनडुब्बी की सुरक्षा में तैनात था। सबमरीन मामलों के चर्चित विशेषज्ञों ने बताया कि यह मिंग क्लास की टाइप शून्य तीन पाँच पनडुब्बी है। वहीं म्यांमार से आए एक अन्य वीडियो में नजर आ रहा है कि इस पनडुब्बी की सुरक्षा के लिए म्यांमार की नौसेना ने अपने एक युद्धपोत को भी पीछे से भेजा था। माना जा रहा है कि यह पनडुब्बी भारत की तरह से चीन ने भी म्यांमार को दी होगी या ड्रैगन इसके जरिए म्यांमार की नौसेना को अपनी पनडुब्बी बेचना चाहता है। हाल ही में भारत ने अपनी एक किलो क्लास की सेकेंड हैंड पनडुब्बी को म्यांमार की नौसेना को गिफ्ट में दिया था। चीन की मिंग क्लास की पनडुब्बी किलो की तुलना में उतनी ताकतवर नहीं है, लेकिन म्यांमार की नौसेना के लिए काफी फायदेमंद हो सकती है। म्यांमार और चीन की सेना के बीच बढ़ती नजदीकी भारत के लिए चिंता का विषय हो सकता है। दरअसल लोकतंत्र के समर्थकों को बंदूक के बल पर कुचल रही म्यांमार की सेना ने भारत की पीठ में भी छुरा घोंपा है। म्यांमार की सेना ने पूर्वोत्तर भारत में सक्रिय विद्रोहियों को अपने इलाकों में कैंप लगाने की अनुमति दे दी है। ये विद्रोही चीनी हथियारों की मदद से मणिपुर तथा नागालैंड में खूनी हमलों को अंजाम दे रहे हैं। रूस में मॉस्को की अदालत ने गूगल और फेसबुक पर 10 करोड़ डॉलर का तगड़ा जुर्माना लगाया है। वहां के कानून के मुताबिक प्रतिबंधित सामग्री को हटाने में विफल रहने की वजह से यह जुर्माना लगा है।
इसी तरह फेसबुक की मूल कंपनी मेटा पर भी 2.72 करोड़ डॉलर का जुर्माना लगा है। इस फैसले की वजह से रूस की टेक कंपनियों पर दबाव बढ़ता दिख रहा है। टेंगास की जिला अदालत ने यह फैसला सुनाया है। अदालत ने कहा कि गूगल ने बार-बार प्रतिबंधित सामग्री को हटाने के निर्देश की उपेक्षा की, इसलिए कंपनी को लगभग 7.2 अरब रूबल अर्थात लगभग 9.84 करोड़ डॉलर का जुर्माना देने का आदेश दिया गया है। गूगल ने कहा है कि वह अदालत के आदेश का अध्ययन करेगा, उसके बाद ही वह अपने अगले कदम पर फैसला करेगा। उल्लेखनीय है कि रूसी अधिकारियों ने नशीली दवाओं के दुरुपयोग, हथियारों और विस्फोटकों से संबंधित सामग्री को हटाने में विफल रहने का आरोप लगाते हुए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लगातार दबाव बढ़ाया है। इस साल की शुरुआत में ही रूसी अधिकारियों ने जेल में बंद रूस सरकार के आलोचक अलेक्सी नवलनी के समर्थन में विरोध के बारे में घोषणाओं को नहीं हटाने के लिए प्रौद्योगिकी कंपनियों को दोषी ठहराया था। रूसी अदालतें इस साल गूगल, फेसबुक और ट्विटर पर छोटे जुर्माना लगा चुकी है। अफगानिस्तान पर जब से तालिबान का कब्जा हुआ है, वह आईएसआईएस और अलकायदा जैसे संगठन मजबूत हो रहे हैं। इस बात को अब चीन ने भी स्वीकार कर लिया है। एक वरिष्ठ चीनी मंत्री ने कहा है कि आईएसआईएस और अलकायदा सहित आतंकवादी समूह इस क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति का विस्तार करने के लिए उपयोग कर रहे हैं, इसलिए अफगानिस्तान की स्थिति और भी जटिल होती जा रही है। आईएसआईएस, अलकायदा और ईटीआईएम सहित आतंकवादी समूह अपनी उपस्थिति का विस्तार करने के लिए इस क्षेत्र का इस्तेमाल कर रहे हैं। वे वहां अराजकता फैला रहे हैं। लिहाजा अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए हाथ मिलाना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले जागरूकता को बढ़ावा देने की आवश्यकता है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र द्वारा निभाई गई केंद्रीय भूमिका को भी रेखांकित करने की आवश्यकता है। चीनी विदेश मंत्रालय ने कहा कि विकसनशील देशों में क्षमता निर्माण को मजबूत करने की आवश्यकता है। इसके अलावा हमें नए आतंकवादी खतरों और विचारधाराओं से निपटने की जरूरत है। इस संगोष्ठी का आयोजन China Institute of Contemporary International Relations और China Institute of International Studies द्वारा आयोजित किया गया था। इसमें 17 देशों के आतंकवाद विरोधी क्षेत्र के विशेषज्ञ और विद्वानों ने सम्मेलन में हिस्सा लिया था। संगोष्ठी में भाग लेने वालों ने सहमति व्यक्त की कि आतंकवाद मानवता का एक साझा दुश्मन है और विश्व शांति और सुरक्षा के लिए एक बड़ा खतरा है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।